सो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का यूपी की टॉप ट्वेंटी न्यूज में। आइए जानते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्य समाचार। दरअसल सनातन विवाद पर पीएम मोदी ने जवाबी हमला दिया है। इसके साथ ही नीपा वायरस को लेकर एक बार फिर से देश पर खतरा मंडरा रहा है। मनसुख मांडविया ने क्या कहा है इसके बारे में जानेंगे। वहीं बर्थ सर्टिफिकेट से अब हो जाएंगे आपके सारे काम। एक अक्टूबर से लागू हो रहा है नया नियम, जिसको आपको जानना बेहद जरूरी है। वहीं यूपी में स्कूलों में संडे के साथ दो शनिवार की भी छुट्टी रहने वाली है। योगी सरकार ने बड़ा बदलाव किया है। इसके साथ ही और कई सारे फैसले हैं। युवाओं को पांच सौ रुपए भत्ता देगी योगी सरकार, इसके बारे में भी जानेंगे। मदरसा मान्यता नियमावली में भी संशोधन किया गया है। वहीं पर जमीन रजिस्ट्री को लेकर नई जानकारी है। किसानों के लिए जरूरी खबर भी धान बेचने को लेकर जारी किया गया है। इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि सारी खबरें बेहद इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। बात कर ले पहले खबर की तो महंगाई व बारिश से फिर से बढ़ सकती है सब्जियों की कीमत। जानिए क्या है अभी दाम। बाजारों में एक दो हफ्ते की कुछ नरमी के बाद सब्जियों के दाम में फिर से बढ़ोतरी होना शुरू हो जाएगा। दुबग्गा सब्जी मंडी में हरी सब्जियों की कीमत तेजी से बढ़ती नजर आ रही है और इसकी कीमत अब अन्य राज्यों में भी देखने को मिलेगी। लखनऊ में सब्जियों के दाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, जहां पर हरी मिर्च एक सौ बीस रुपए किलो है, अदरक अभी भी दो सौ बीस रुपए किलो है, फूल गोभी अगर आप एक पीस कर लेते हैं तो तीस रुपए के आसपास मिलेगा। टमाटर साठ रुपए किलो है, लेकिन कहीं कहीं पर आपको तीस या चालीस में भी मिल जाएगा। ऐसी तमाम जगहों पर सब्जियों के दाम हैं, जहां पर बीस रुपए किलो लौकी मिल रही थी, इसके दाम भी तीस या चालीस हो गए हैं। पालक और गाजर और आलू के दाम भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं और आने वाले एक हफ्ते में बारिश के बाद इसके दाम दो गुने हो जाएंगे। तो आखिरी बॉल पर दो रन बनाकर फाइनल में पहुंच गया श्रीलंका। पाकिस्तान को दो विकेट से हराया है। अब भारत से मुकाबला होगा फाइनल में श्रीलंका का। तो जी हाँ दोस्तों, श्रीलंका और भारत का मैच होगा फाइनल सत्रह सितंबर को। पाकिस्तान को हराकर श्रीलंका फाइनल में पहुंचा है। आपको बता दें बयालीस ओवर में दो सौ बावन रन बनाने थे, लेकिन बारिश की वजह से श्रीलंका को दो सौ बावन रन ही रिवाइज टारगेट दिया गया, जिसे टीम ने हासिल कर लिया। श्रीलंका ने ग्यारहवीं बार एशिया कप फाइनल में जगह बनाई है। टीम छह बार एशिया कप जीत चुकी है और भारत सात बार जीता है। अब देखना यह होगा कि सत्रह सितंबर को भारत श्रीलंका के बीच कोलंबो में फाइनल में कौन मुकाबला जीतता है। वही केरल में निपा वायरस का बांग्लादेशी वेरिएंट भी दोस्तों मिल चुका है। आपको बता दें ये इंसानों से इंसानों में फैलता है। केरल के स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज के मुताबिक राज्य में निपा वायरस के बांग्लादेशी वेरिएंट की पुष्टि हुई है। ये इंसानों से इंसानों में फैलता है। कोझिकोड जिले में सभी स्कूल कॉलेज दो दिनों के लिए बंद रखे जाएंगे। यहां वायरस से दो लोगों की मौत हो गई है। यही कारण है कि केरल के बाद कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ में नीपा वायरस का अलर्ट जारी किया गया है। नीपा को कोई ट्रीटमेंट या इंजेक्शन अभी तक मौजूद नहीं है। वायरस की वजह से होने वाली डेथ रेट ज्यादा है, पर यह कम संक्रामक बताया जा रहा है। वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बर्थ सर्टिफिकेट जरूरी हो गया है। एक अक्टूबर से लागू होगा नया नियम। मानसून सत्र के दौरान पास हुआ जन्म और मृत्यु पंजीकरण संशोधन कानून दो हज़ार तेईस एक अक्टूबर से लागू हो जाएगा, जिसके बाद बर्थ सर्टिफिकेट का इस्तेमाल स्कूल में एडमिशन के लिए, ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने के लिए, वोटर आईडी कार्ड, विवाह पंजीकरण, सरकारी रोजगार, पासपोर्ट और आधार बनवाने सहित कई जगहों पर सिंगल डॉक्यूमेंट के तौर पर किया जा सकेगा। कानून लागू होने से सबसे बड़ा बदलाव यह होगा कि बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट डिजिटली भी मिल पाएगा। अभी इसकी हार्ड कॉपी ही मिल पाती है। अभी तक आधार को हर जगह पहचान पत्र की तरह यूज किया जाता है, लेकिन अब बर्थ सर्टिफिकेट हर जगह पर सर्वमान्य पहचान पत्र की तरह काम करेगा। नया नियम एक अक्टूबर को लागू होगा, तो अगर आपने बर्थ सर्टिफिकेट नहीं बनाया तो तुरंत बनवा लें। वही सबसे बड़ी आलसी की खोज हो रही है। 26 दिन से कंपटीशन हो रहा है, 24 घंटे लेटे रहना होगा। जी हाँ दोस्तों, बाल्कन देश में मेंटोग्रेने के एक गांव में 26 दिन से सबसे आलसी व्यक्ति का कंपटीशन चल रहा है। इसमें 21 लोगों ने हिस्सा लिया है, जिसमें सिर्फ 7 ही बचे हैं। इस कंपटीशन में शामिल लोगों को दिन में करीब 24 घंटे लेटना पड़ता है। सारा काम लेट कर ही करना पड़ता है, फिर चाहे वो खाना पीना हो या फिर मोबाइल चलाना हो। इस दौरान उठने बैठने पर, खड़े होने पर प्रतियोगिता से बाहर कर दिया जाता है। कंपटीशन के दौरान हर आठ घंटे में दस मिनट का ब्रेक दिया जाता है ताकि प्रतिभागी टॉयलेट जा सके। जीतने वालों को करीब अट्ठासी हजार रुपए का इनाम मिलेगा। वहीं सुधीर चौधरी से लेकर चित्रा त्रिपाठी तक इन चौदह एंकरों का बायकॉट करेगा इंडिया, नहीं भेजेगा अपना प्रवक्ता। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने पोस्ट किया, इंडिया मीडिया समिति द्वारा आज दोपहर आयोजित एक वर्चुअल बैठक में निम्नलिखित निर्णय लिया गया है। इंडिया दल चौदह न्यूज एंकर्स को शो में अपने प्रतिनिधि नहीं भेजेगा। जी हां दोस्तों, इंडिया गठबंधन चौदह न्यूज एंकर के शो और इवेंट में अपने प्रतिनिधि नहीं भेजेगा। लिस्ट में अदिति त्यागी, अमन चोपड़ा, अमीश देवगन, आनंद नरसिम्हम, अर्णब गोस्वामी, अशोक श्रीवास्तव, चित्रा त्रिपाठी, गौरव सावंत, नविका कुमार, प्राची पराशर, रुबिका लियाकत, शिव अरूर, सुधीर चौधरी और सुशांत सिन्हा शामिल हैं। तो क्या सच में एलियन होता है? क्योंकि 10 फुट लंबाई, चमकते एंटीना जैसे कान और दांत, परिवार का दावा घर के पीछे दिखा है एलियन। धरती पर एलियन की मौजूदगी को लेकर एक पत्रकार ने मैक्सिको की सांसद में कुछ ऐसे पेश किया जिसे देखकर लोग हैरान रह गए। उन्होंने दो डिब्बे खोले जिनमें कथित रूप से एलियंस की लाशें थीं। वहीं इससे पहले लॉस वेगास में एक परिवार ने एलियंस को देखने का दावा किया था। परिवार ने अब उन एलियंस का स्केच बनाकर दिखाया है। तो चलिए वेदर के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि हो जाइए अलर्ट। यूपी के इस इलाके में कल होने जा रही है मूसलाधार बारिश, मौसम विभाग की चेतावनी जारी हुई है। पूर्वी भारत में 14 और 15 सितंबर को, मध्य भारत में 14 से 17 सितंबर तक, पश्चिमी भारत में 15 से 18 सितंबर तक ऐसे ही मानसून बनने वाला है। आपको बता दें लगातार बारिश होगी, जिसमें छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल सभी राज्य शामिल है। दिल्ली में न्यूनतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं यूपी में धान बेचने वाले किसानों के लिए जरूरी खबर है। बत्तीस पेज का शासन आदेश जारी हुआ है। यूपी सरकार ने नई धान खरीद नीति के तहत किसान उत्पादक संगठन व किसान उत्पादक कंपनी को भी धान क्रय करने की अनुमति दी है। यह खरीद मंडी परिषद के जरिए होगी। यही कारण है कि अब इनसे इसको लाभ मिलेगा। यह देखा जाएगा कि साठ कुंतल या उससे कम उपज वाले धान किसानों से खरीद जरूर हो जाए। वही दोस्तों, इन लोगों को जमीन की रजिस्ट्री कराने पर स्टाम्प छूट देगी योगी सरकार। शासन आदेश जारी हो गया है। जानिए क्या मामला है। आपको बता दें, योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश फार्मास्यूटिकल्स एवं चिकित्सा उपकरण उद्योग नीति 2023 के तहत फार्मा व चिकित्सा उपकरण पार्क और नई इकाई लगाने वालों को स्टाम्प शुल्क में छूट देगी। प्रमुख सचिव स्टाम्प एवं रजिस्ट्रेशन लीना जौहरी ने गुरुवार को इस संबंध में शासन आदेश जारी कर दिया है।
मदरसा मान्यता नियमावली में संशोधन करेगी योगी सरकार, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री ने बताया क्यों है ये जरूरी। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार मदरसा मान्यता नियमावली में संशोधन करने जा रही है। अल्पसंख्यक कल्याण मुस्लिम वक्फ एवं हज मंत्री धर्मपाल सिंह ने बताया कि इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है। दरअसल आपको बता दें, मंत्री ने गुरुवार को विधान भवन स्थित कार्यालय में प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम के कामों के भौतिक व वित्तीय प्रगति और मदरसा शिक्षा की समीक्षा बैठक की है। उन्होंने कहा कि सरकार अल्पसंख्यक समाज के हितों के लिए बेहतर काम करना चाहती है और इस वजह से ये फैसले लिए गए हैं। अब युवाओं को पांच सौ रुपए भत्ता देगी योगी सरकार, सत्रह सितंबर से शुभारंभ होगा। जानिए किसको लाभ मिलेगा। यूपी की योगी सरकार अब तक सबसे बड़ा भत्ता देने जा रही है। सत्रह सितंबर यानी विश्वकर्मा जयंती पर योगी सरकार पीएम विश्वकर्मा योजना शुरू करेगी। इसमें रोजाना पांच सौ रुपए भत्ता मिलेगा। सरकार पूरे प्रदेश में यह योजना लागू करने जा रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर सत्रह सितंबर को यह काम शुरू हो जाएगा। इस योजना में अट्ठारह ट्रेड के कारीगरों को जोड़ते हुए प्रशिक्षण देकर उनके हुनर को और निखारा जाएगा। मुख्यमंत्री के निर्देश पर इस दिशा में काम शुरू कर दिया गया है। शहरों में नगर विकास विभाग को इसकी जिम्मेदारी दी गई है। वहीं राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा से पहले नवाबों के बनाए फैजाबाद चौक को भी होगा कायाकल्प। जानिए योगी सरकार ने कितने रुपए इसके लिए दिए हैं। यह दोस्तों, अयोध्या में जन्मभूमि पर भव्य राम मंदिर निर्माण के बीच पर्यटकों के लिए नवाबी काल के वास्तुशास्त्र से बनी इमारतों को भी संवारा जाएगा। शुरुआती चरण में अयोध्या में नवाबी काल के अफीम कोठी का संरक्षण व सौंदर्यीकरण शुरू कराने की योजना है। इसके बाद उस काल में आर्थिक गतिविधियों के केंद्र रहे अवध के नवाब सिराजुद्दौला द्वारा सत्रह सौ पैंसठ में चौक घंटाघर के चारों तरफ बनवाए गए द्वार भी सुव्यवस्थित किए जाएंगे। वहीं यूपी के स्कूलों में संडे के साथ दो शनिवार को भी छुट्टी रहेगी, पढ़ाई के घंटे भी घटेंगे। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति की तैयारी में योगी सरकार है। आपको बता दें, सिर्फ स्कूलों में सप्ताह में उनतीस घंटे पढ़ाई होगी। सोमवार से शुक्रवार पाँच से साढ़े पाँच घंटे एवं महीने में दो शनिवार को भी दो से ढाई घंटे क्लास लगेगा और दो शनिवार को छुट्टी होगी। यानी कि अब यूपी के स्कूलों में दो शनिवार को तो जल्दी छुट्टी हो जाएगी और दो शनिवार छुट्टी ही रहेगी। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत यूपी के स्कूलों में सप्ताह में मात्र उनतीस घंटे पढ़ाई होने वाली है। आपको बता दें, आम विषयों की कक्षाओं की अधिकतम समय सीमा पैंतालीस से घटाकर पैंतीस मिनट किया जाएगा। योगी सरकार ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने के उद्देश्य से शिक्षा विभाग को नई शिक्षा नीति के नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क के तहत स्कूलों में भी पढ़ाई के लिए नई नियमावली तैयार करने का निर्देश दिया है। तो केरल में नीपा वायरस का बढ़ रहा है खतरा। अब एक और हेल्थ वर्कर भी पॉजिटिव पाया गया है। नौ साल के बच्चे की हालत बेहद गंभीर है। केरल के कोझिकोड में लगातार नीपा वायरस के केस सामने आने के बाद हालात चिंताजनक हो गए हैं। अब तक यहां पर नीपा वायरस के पांच केस सामने आ चुके हैं, जिसमें नौ साल के बच्चे की हालत गंभीर बताई जा रही है। केरल सरकार ने गुरुवार को कहा कि कोझिकोड जिले में नीपा के प्रकोप के बारे में आशंकित होने से कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां पर सारी चीजें हालात काबू में हैं। तो सनातन विवाद पर पीएम मोदी का जवाबी हमला क्या दो हज़ार चौबीस चुनाव की रणनीति का खुलासा कर गया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज फिर सनातन धर्म विवाद पर विपक्ष को घेरा है। दूसरी ओर डीएमके लगातार इस विवाद पर बैकफुट पर जाती नजर आ रही है। आखिरकार वे कौन से कारण हैं जिसके चलते बीजेपी को लगता है कि आगामी लोकसभा चुनाव में यह मुद्दा उसके लिए कारगर हो सकता है? दोस्तों, आपको बता दें, बीजेपी जानती है कि इस मुद्दे पर लगातार हमलावर होने से इंडिया गठबंधन में फूट पड़ सकता है। इसके साथ ही हिंदुत्व के मुद्दे पर कांग्रेस को घेरने में मदद मिलेगी।
सबसे बड़ी जीत बीजेपी इस मुद्दे को आधार बनाकर तमिलनाडु में अपने ओबीसी कार्ड को और मजबूत कर राज्य में अपने जड़ें जमा सकती है। लेकिन जिस प्रकार से सनातन धर्म पर टारगेट किया गया था विपक्षों द्वारा, ये काफी निंदनीय है और प्रधानमंत्री को इसके बारे में बोलना भी था और वो बोल रहे हैं। सो दोस्तों, ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।